के उन शहीदों को नमन। भारती के उन शहीदों को नमन। प्राण दे जिनने बचाया ये चमन। भारती के उन शहीदों को नमन।
अनेकता में एकता की पहचान, एक भारत श्रेष्ठ भारत। मणिपुर की मान्यताएँ और विश्वास। मणिपुर का पाइखोम्बा इबोधोई, जिसे पाफेल भी कहते हैं, गहरी आस्था से जुड़ा ये दिव्य प्राणी सर्प शरीर और मृग सींघे रखने वाला अजदहे ड्रैगन के रूप में दर्शाया जाता है। इसके तीन रूप हैं, जिसमें हर अवस्था की अलग मान्यता है। इनका वास गुफाओं, तालाबों, पर्वतों, वनों एवं अन्य पवित्र स्थानों पर रहता है। सबसे खास बात यह है कि ये किसी को हानि नहीं पहुंचाता। मध्य प्रदेश की गोंड जनजाति के प्रमुख देवता बूढ़ा देव, मातिया देव, देव ठाकुर आदि हैं। इनकी मान्यता है कि गाँव के लोगों, फसलों और पशु।
नमस्कार दर्शकों, कार्यक्रम कानूनी सलाह में आपका फिर स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं अपराध विधि पर। बातचीत के लिए हमारे साथ हैं अपर जिला न्यायाधीश भोपाल श्री संजीव पांडे जी।
नमस्कार।
सर, कार्यक्रम कानूनी सलाह में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम आपको बता दें कि आज हम अपराध विधि में खास तौर से बात करेंगे एफआईआर और जो अभियुक्त या आरोपी होता है उसके क्या अधिकार होते हैं, आज हम इस पर चर्चा करेंगे। दर्शकों, कई बार ये देखा गया है कि लोगों को ये नहीं पता होता कि एफआईआर करने जाना है और कोई एफआईआर ना लिखे तो उसके लिए उन्हें क्या करना चाहिए, किसके पास जाना चाहिए। बहुत से बार ये भी देखने में आता है कि जो भी अभियुक्त है उसको ये नहीं बताया जाता कि उसको किस मामले में गिरफ्तार किया गया है, उसके ऊपर क्या आरोप लगाए गए हैं, उसके क्या अधिकार हैं, इसके बारे में उसे जानकारी नहीं होती है। आज हम इतनी सारी बातों पर चर्चा करेंगे। कार्यक्रम शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि हमारा ये कार्यक्रम लाइव फोन इन कार्यक्रम है और इसके माध्यम से आप सीधे हमसे जोड़कर सवाल कर सकते हैं। हमारा टोल फ्री नंबर है one eight double zero two double three double zero four zero. दूसरा नंबर है zero seven double five two double six double zero four nine. Telephone number एक बार फिर नोट कर लें, one eight double zero two double three double zero four zero, zero seven double five two double six double zero four nine. आइए कार्यक्रम शुरू करते हैं। सर, जैसा कि हमारा आज का विषय और हम चर्चा कर रहे हैं एफ I R और अभियुक्त के अधिकार पर, तो हम एफ I R से शुरुआत करते हैं। क्या होती है और इसे कौन दायर कर सकता है?
देखिए, एफआईआर जैसे अपन जानते हैं और उसका नाम है प्रथम सूचना रिपोर्ट।
जी।
जब कोई भी घटना या कोई अपराध घटित होता है तो ये अपेक्षा की जाती है कि उसकी सूचना पुलिस को तत्काल मिले।
जी। जी।
इसके लिए जो पीड़ित व्यक्ति है वो जाकर एफआईआर कर सकता है, उसकी रिपोर्ट वहाँ थाने में लिखी जाती है।
जी।
परंतु यदि कोई संज्ञेय अपराध घटित हुआ है, संज्ञेय अपराध मतलब जो सीरियस ऑफेंस है, कोई गंभीर अपराध है, तो उसके लिए जिसने जिसने ऐसे अपराध को देखा या उसके संज्ञान में आया है वो भी जाकर पुलिस को सूचना दे सकता है और एफआईआर करा सकता है।
जी। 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 सर, आपने बताया कि संज्ञेय अपराध में कोई भी एफआईआर कर सकता है जिसने देखी और किन एफआईआर क्या होती है। अब एक सवाल ये उठता है कि एफआईआर क्या सभी तरह के प्रकरणों में होती है या एफआईआर के लिए प्रकरण अलग होते हैं जिनमें एफआईआर दर्ज होती है?
देखिए, मैं इसमें बताना ही चाहूँगा कि प्रथम सूचना रिपोर्ट जनरली पुलिस के समक्ष की जाती है और जो संज्ञेय अपराध होते हैं, माने सीरियस ऑफेंसेस होते हैं, जिसमें कि पुलिस जो है वो बिना किसी वारंट के गिरफ्तार कर सकती है और इन्वेस्टिगेशन कर सकती है।
जी। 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 जी।
उसके लिए जो संज्ञेय अपराध है उसमें एफआईआर होगी। यदि कोई ऐसा अपराध की सूचना यदि पुलिस को मिलती है जो कि संज्ञेय अपराध नहीं है, अर्थात मतलब सिंपल अपराध है, असंज्ञेय अपराध है, तो ऐसी स्थिति में क्या है, पुलिस उसमें कोई कार्रवाई नहीं करेगी और पुलिस रिपोर्ट एक साधारण उसमें लिखकर और उसको रिफ़र कर देगी कि मजिस्ट्रेट के सामने आपने मजिस्ट्रेट के सामने आप जो है वो कंप्लेंट कर सकते हैं।
जी। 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 सर, एफआईआर की हम बात कर रहे हैं तो कई लोगों से ये सुनने में आया है कि वो लोग शिकायत करने जाते हैं, एफआईआर करने जाते हैं और उनकी एफआईआर नहीं लिखी जाती है।
जी।
तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति के पास क्या कानून में उसको सहायता दी गई है, वो क्या कर सकता है यदि उसकी सुनवाई ना हो तो?
यदि पीड़ित व्यक्ति थाने में जाता है और उसकी सुनवाई नहीं होती, एफआईआर नहीं लिखी जा रही है, तो सब वो जो पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी होते हैं, पुलिस अधीक्षक होते हैं, पुलिस अधीक्षक होते हैं, जो उनके पर्यवेक्षण अधिकारी होते हैं, उनके पास जाके शिकायत कर सकता है और उनके हस्तक्षेप से पुलिस जो है वो एफआईआर लिख सकती है या लिखाई उससे उसके द्वारा लिखाई जा सकती है।
जी। जी। जी।
परंतु यदि उनके हस्तक्षेप के बाद भी यदि एफआईआर नहीं लिखी जा रही है या उनको सहयोग नहीं किया जा रहा है, तो फिर इसके लिए जो दंड प्रक्रिया संहिता में जो चैप्टर 15 बताया गया है, उसमें जो संबंधित मजिस्ट्रेट हैं, अधिकारी रख अधिकारिता रखने वाले मजिस्ट्रेट, उनके सामने कंप्लेंट कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
और यदि जो मजिस्ट्रेट होते हैं वो सुनवाई करते हैं और सुनवाई करने के बाद उनको लगता है कि कोई अपराध बनना है, तो उसके खिलाफ वो संज्ञ वो संज्ञान ले सकते हैं।
जी। जी। सर, आपने बताया कि यदि एफआईआर नहीं लिखी जाती तो क्या आ, उनके पास उपाय होते हैं। सर, इस बीच एक कॉलर लाइन पे है बाराबंकी से, हम उनका सवाल लेते हैं। नंद स्वरूप जी, कार्यक्रम, हाँ जी नंद स्वरूप जी, स्वागत है आपका, बताइए।
हेलो। हाँ नमस्ते मैडम, मेरा नाम नंद स्वरूप मिश्रा, मैं बाराबंकी। मैं जानना ये चाहता हूँ, कोई व्यक्ति जब एफ आई आर लिखाता है उसमें कई नाम वो लिखाता है, इसके बाद जब उनकी चार्जशीट बनती है तो उसमें या तो नाम घट जाते हैं या तो नाम बढ़ जाते हैं।
जी। जी। जी।
तो नहीं, हाँ, घट जाते हैं, बढ़ जाते हैं चार्जशीट में, आपका ये कहना है। तो आप ये पूछना चाहते हैं कि क्यों होता है ऐसा? अ, हमारा संबंध उनसे कट गया।
बहुत अच्छा प्रश्न है ये।
जी।
और मैं इसे बताना चाहूँगा कि जैसे मान लीजिए एफआईआर में जो नाम आते हैं जिनके खिलाफ एफआईआर की जाती है, उसके बाद एफआईआर जो अपने आप में कोई ऐसा संहिता नहीं है, उसका इन्वेस्टिगेशन होता है, पुलिस उसमें जांच करती है और जांच के बाद यदि पूरी एविडेंस पर कलेक्ट होती है और ये पता चलता है कि वास्तव में किस व्यक्ति ने अपराध किया है, तो फिर उसके खिलाफ चार्जशीट पेश होती है।
जी। जी। जी।
यदि कोई निर्दोष व्यक्ति के खिलाफ एफआईआर कर दी गई है और इन्वेस्टिगेशन के बाद उसके खिलाफ कोई अपराध नहीं पाया जाता तो चार्जशीट में उसका नाम नहीं आएगा।
जी।
या मान लीजिए कोई अतिरिक्त ऐसा व्यक्ति जिसका नाम एफआईआर में नहीं है और बाद में इन्वेस्टिगेशन इसे पता चलता है कि वास्तव में इसने भी अपराध किया है, तो उसका नाम चार्जशीट में जोड़ा जा सकता है।
जी। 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 ये पुलिस को अधिकार है कि अगर इन्वेस्टिगेशन में ऐसी कोई चीज़ आती है तो वो नाम हटा भी सकती है और जोड़ भी सकती है।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। अनुसंधान का मतलब ही ये है कि जांच करना और ये पाना कि वास्तव में अपराध किसने किया है।
जी। जी। नंद स्वरूप जी, जैसा कि हमारे एक्सपर्ट ने बताया कि यदि इन्वेस्टिगेशन में ये बात सामने आती है कि कोई व्यक्ति उस अपराध में शामिल नहीं था तो उसका नाम डिलीट करने का अधिकार पुलिस को है, और यदि कोई व्यक्ति अपराध में शामिल है तो उसका नाम जोड़ने का भी अधिकार पुलिस को है, और इसीलिए चार्जशीट में ये अंतर आता है।
इसके साथ साथ एक और भी जोड़ना चाहूँगा कि जैसे मान लीजिए कभी पुलिस ने कोई ऐसी एक इम्पार्शियल जांच नहीं की है और पार्शियलिटी की है, तो जब चार्जशीट न्यायालय में प्रस्तुत होती है तो उसके बाद न्यायालय उसमें देखती है और न्यायालय पूरा दस्तावेजों का अध्ययन करने के बाद यदि ये पाती है कि वास्तव में कुछ गलत हुआ है या किसी पर्टिकुलर व्यक्ति के खिलाफ जो है पुलिस ने उसको जानबूझकर छोड़ दिया है, तो उस मटेरियल के आधार पर न्यायालय उस व्यक्ति के खिलाफ भी संज्ञान ले सकता है और उसको नोटिस करके सुनवाई कर सकता है।
जी। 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 जी, बहुत अच्छी जानकारी दी है आपने हमारे दर्शकों को सर, क्योंकि ये बहुत कम लोगों को पता है कि न्यायालय इस तरह से संज्ञान लेकर भी अपने सुओ मोटो उसके अधिकार के तहत उसमें इन्वेस्टिगेशन करा सकते हैं। सर, अक्सर ये सुनने में आता है कि अपराध में इस, इस अपराध में जमानत हो जाएगी, इसमें नहीं मिलेगी। लोग कहते हैं कि अरे भाई वो तो जमानती अपराध नहीं है तो उसमें जमानत नहीं मिलेगी और जेल जाना पड़ेगा, इस तरह की बातें सुनने में आती हैं।
जी जी।
तो ये क्या है, जमानती अपराध, अपराध और अजमानती अपराध कौन से होते हैं?
देखिए क्या है कि जब दो तरह के अपराध होते हैं, जमानती अपराध और अजमानती अपराध।
जी।
जमानती अपराध का मतलब होता है ऐसे अपराध जो थोड़े से कम सीरियस होते हैं, जिनमें कि as a matter of right किसी व्यक्ति को या अक्यूज्ड को जमानत प्राप्त करने का अधिकार होता है।
जी। जी। जी।
अजमानती अपराध वो होते हैं जो थोड़े सीरियस ऑफेंसेस होते हैं, जिसमें कि पुलिस उन व्यक्तियों को जमानत नहीं दे सकता, बल्कि वो उनका मामला न्यायालय में जाता है और न्यायालय यदि पाता है कि ये मामला जमानत देने लायक है तो जमानत का आदेश करता है, अन्यथा जमानत निरस्त करते हुए उसको न्यायिक परीक्षा में जेल भेजा जा सकता है।
जी।
तो जनरली जो अजमानती अपराध होते हैं वो थोड़े से ज़्यादा सीरियस ऑफेंसेस होते हैं, जिसमें कि पुलिस को जमानत देने का अधिकार नहीं होता है,
जी। जी। वो फिर थाने से उनकी जमानत नहीं होती है, उसके लिए न्यायालय में आना पड़ता है।
नहीं होती है। न्यायालय जाता है और न्यायालय फिर उसको गुणदोषों पर देखता है कि वास्तव में जमानत देने लायक वो मामला है कि नहीं है।
देखता है। नहीं है, बिल्कुल। मतलब जमानत दी तो जा सकती है, पर पुलिस के द्वारा ना होकर अजमानती अपराध जो होते हैं न्यायालय के क्षेत्राधिकार की विषय वस्तु हो जाता है।
अपराध जी हाँ। जी हाँ।
जी सर, गिरफ्तारी को लेकर कई बार यह सुनने में आता है कि किसी को रात को गिरफ्तार कर लिया, उसकी शिकायत होती है कि हम हमारे यहाँ से इतने बजे ले गए, रात को नौ बजे ले गए, आठ बजे ले गए। महिला अपराधियों को लेकर भी कई बार कई बातें पढ़ने सुनने में आती हैं। तो क्या कोई गिरफ्तारी को लेकर नियम बनाए गए हैं, किस तरह के नियम हैं? यदि किसी को गिरफ्तार करना है तो उसके लिए क्या-क्या चीज़ें पुलिस को नियम का पालन करना है?
गिरफ् ये बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए, गिरफ्तारी होने के बाद नियम जो है वो दंड प्रक्रिया संहिता में बनाए गए हैं।
जी।
और जो जहाँ तक आपने बताया महिला अपराधियों की बात, तो महिला अपराधियों के बारे में ये रहता है कि जनरली उनको जो प्रोटेक्शन है, जनरली क्या है कि चाहे पुरुष हो महिला यदि अपराध किया है तो गिरफ्तार होगा, उसमें कोई महिलाओं को अलग से प्रोटेक्शन नहीं है कि उनको गिरफ्तारी नहीं हुई, परोक होगी या गिरफ्तारी उनकी नहीं होगी, परंतु कुछ प्रोटेक्शन ऐसे हालांकि सीआरपीसी में नहीं है, परंतु गाइडलाइंस बनी है, सुप्रीम कोर्ट के कई जजमेंट्स हैं जिसमें ये कहा गया है कि यदि कोई महिला को गिरफ्तार किया जाता है तो महिला पुलिस अधिकारी गिरफ्तार करेगी।
जी। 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 जी।
और साथ ही साथ जैसे महिला किसी घर में है, रात हो गई है, सूर्यास्त हो गया है, तो जनरली ये संरक्षण दिया जाता है कि वहाँ प्रतीक्षा की जाएगी और सुबह जो है उनको गिरफ्तारी होगी और महिला पुलिस अधिकारी उनको गिरफ्तार करेगी।
जी।
इस टाइप के संरक्षण दिए गए हैं महिलाओं के लिए भी।
जी। जी। सर, और बाकी जो पुरुष हैं उनके लिए कोई नियम है?
पुरुष के लिए भी नियम ये बने हुए हैं कि जो गिरफ्तारी होगी उसमें उनको गिरफ्तारी का कारण बताया जाएगा कि आपको क्यों गिरफ्तार किया गया है, क्योंकि राइट टू बी हर्ड एक बहुत बड़ा एक फंडामेंटल राइट है।
जी। जी।
और दूसरा क्या है कि इसे गिरफ्तारी होगी तो उसके बाद उसकी सूचना जो होती है, गिरफ्तार किए जाने की सूचना उनके संबंधित जो परिजन हैं या उनके निकट संबंधी उनको दी जाती है।
जी। जी।
इसका पर्पज़ ये होता है कि वास्तव में उनको ये जानकारी मिल जाए कि हमारा कोई व्यक्ति है उसको गिरफ्तार किया गया है। तो ऐसी स्थिति में जो एक लीगल प्रोटेक्शन है कोर्ट के माध्यम से या अन्यथा अपने वकील की सलाह से वो उसको ले सकता है।
जी।
तो इस तरह से एक कुछ ऐसे प्रोटेक्शन बनाए गए हैं जिसमें कि उनको ये पुलिस को ये सूचित करना पड़ा।
जी।
ये फंडामेंटल राइट है ये।
जी। दर्शकों, हम आपको बता दें कि अभी वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम चर्चा पे वापस आएंगे। लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
अरे वो एनएफएचएस वाले आए थे, उनका पांचवा चरण चल रहा है, कह रहे थे कुछ सवाल पूछने हैं। मैंने बोला कल आना।
तुम भी ना। अरे जरा रुकिए।
जी हाँ, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का पांचवा चरण देश के विभिन्न राज्यों में किया जा रहा है।
आपके जवाब और आपके स्वास्थ्य की जांच में सहयोग
तो मदद करते हैं सरकार को स्वास्थ्य संबंधित कार्यक्रम बनाने में,
जिससे आपका परिवार खुशहाल और आप स्वस्थ रहें।
एनएफएचएस में भाग लेना है समझदारी, क्योंकि ये है हमारे बेहतर कल की तैयारी।
दर्शकों, ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर हैं। हम आपको बता दें कि आज हम बात कर रहे हैं अपराध विधि पर और हम आज चर्चा कर रहे हैं एफआईआर तथा अभियुक्त के क्या अधिकार हैं। बातचीत के लिए हमारे साथ हैं अपर जिला न्यायाधीश भोपाल श्री संजीव पांडे जी। आइए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। सर, हम बात कर रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले कि नियम क्या बनाए गए हैं किसी को भी गिरफ्तार करने के। सर, कई बार ये देखने में आता है कि किसी भी व्यक्ति के खिलाफ शिकायत की गई है और बाद में पता चलता है कि वो झूठी शिकायत थी। तो ऐसी स्थिति में जो जिसके खिलाफ शिकायत है वो तो पीड़ित होता ही है और उसे प्रताड़ना तो मिलती है। ऐसे केसेस में जिसने शिकायत करी है और ये प्रमाणित हो जाता है कि झूठी है, तो उसके खिलाफ क्या कार्रवाई हो सकती है?
दे बहुत अच्छा प्रश्न है और ये इसमें क्या है कि जनरली जो एफआईआर है जिस व्यक्ति ने कराई है और उस व्यक्ति की एफआईआर पर यदि पुलिस ने जांच की और ये पाती है कि ये झूठी एफआईआर है, इसको प्रताड़ित करने के लिए की गई है, तो या तो पुलिस जो है स्वयं ही इन्वेस्टिगेशन करने के बाद एक कंप्लेंट जो है वो न्यायालय, संबंधित न्यायालय में प्रस्तुत कर सकती है उस एफआईआर करने वाले व्यक्ति के विरुद्ध।
जी। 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 जी।
या मान लीजिए कभी पुलिस ऐसी कार्रवाई नहीं करती तो जो संबंधित पीड़ित जो अक्यूज्ड है वो भी न्यायालय में एक कंप्लेंट पेश कर सकता है, वो कंप्लेंट के माध्यम से झूठी शिकायत के संबंध में कार्रवाई करा सकता है।
जी। अ, वो उसके लिए सर उसको क्या करना होगा? ये प्राइवेट कंप्लेंट होगी उसकी तरफ से?
प्राइवेट कंप्लेंट होगी, मजिस्ट्रेट के यहाँ होगी, मजिस्ट्रेट संबंधित जो अधिकारी करने वाले मजिस्ट्रेट है उनके यहाँ कंप्लेंट होती है वो।
जी। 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 सर अ, जी।
और साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि झूठी एफआईआर होती है, मतलब झूठी एफआईआर पाई गई है और यदि बाद में क्रिमिनल कंप्लेंट में कोई मामला पंजीबद्ध होता है और पंजीबद्ध होने के बाद ये सिद्ध हो जाता है कि झूठी एफआईआर की गई थी, तो कंपनसेशन के लिए डैमेजेस का सूट भी सिविल कोर्ट में प्रस्तुत करके और क्षतिपूर्ति भी प्राप्त की जा सकती है।
जी। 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 जी सर, बहुत अच्छी जानकारी दी है। दर्शकों, जैसा कि हमारे एक्सपर्ट ने बताया कि यदि कोई शिकायत झूठी पाई जाती है और ये सिद्ध हो जाता है न्यायालय में, तो आप उस व्यक्ति के खिलाफ कार्रवाई तो कर ही सकते हैं, आपराधिक कार्रवाई जो होगी वो तो कर ही सकते हैं, साथ ही जो आपको नुकसान हुआ है, आर्थिक नुकसान, उसके लिए भी आप कंपनसेशन फाइल कर सकते हैं। सर, हम बात कर रहे हैं, आज हम क्रिमिनल लॉ पे बात कर रहे हैं। चूँकि आप एंटी करप्शन में वर्तमान में प्रकरण देख रहे हैं और आपके सामने कई तरह के केसेस आते हैं, तो एंटी करप्शन में किस तरह के केसेस आते हैं, हम अपराध विधि की बात करें और उसमें अभी क्या कुछ बदलाव हुए हैं पिछले समय में?
ये बहुत अच्छा प्रश्न आपने पूछा है।
जी।
देखिए क्या है कि एंटी करप्शन लॉ जो है मेन वो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 का है और इसमें ख़ासतौर से जो पब्लिक सर्वेंट, जो शासकीय सेवक हैं, जो अपने लोक पदी कर्तव्यों के निर्वहन में यदि कोई करप्शन करते हैं, कोई भ्रष्टाचार करते हैं, रिश्वत लेते हैं, या उनने ऐसी संपत्ति एकत्रित करके रखी हुई जो डिस्प्रोपोर्शनेट है, उनकी जो वैध आमदनी उससे बहुत ज़्यादा मात्रा में है, तो इसके लिए फिर जो है वो एक लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी बनी हुई है, जैसे लोकायुक्त, सीबीआई वगैरह, ये इनका इन्वेस्टिगेशन करती हैं।
जी। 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 जी।
अभी 2018 में मैं बताना चाहूँगा कि एंटी करप्शन लॉ में बहुत चेंजेस हुए हैं।
जी।
पहले इसका बैकग्राउंड ये था कि ये होता था कि कई बार ये होता था कि जो पब्लिक सर्वेंट हैं वो कई बार अच्छे डिसीजन लेते थे, जैसे पॉलिसी डिसीजन लेते थे या कोई सिफारिश वगैरह करते थे किसी पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन की, और बाद में वो ट्रांजेक्शन फेल हो जाता था या कोई लोन वगैरह दिया गया जैसे मान लीजिए वो फेल हो जाता था, तो ऐसी स्थिति में उस पर आँच आ जाती थी और उसको ये दोष दोषी बताया जाता कि आपकी वजह से आपने ऐसा लोन दिया जो एनपीए हो गया है या डिफ़ॉल्ट हो गया है।
जी। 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 जी।
तो उसको मीट आउट करने के लिए इसमें ये किया गया है कि जो एक बहुत बड़ा अपराध है पीसी एक्ट का तेरह वन डी का, जिसमें कि पद का दुरुपयोग करते हुए यदि किसी को लाभ पहुंचाया जाता है, भले आपको लाभ प्राप्त नहीं हुआ है, तो ऐसी स्थिति में वो, वो उसका भी प्रोसिक्यूशन हो सकता था, वो अपराध जो है वो हटा दिया गया है, पहली चीज़।
जी। जी। जी।
दूसरा सेक्शन 19 जो है, जो जैसे आपको मालूम है कि यदि गवर्नमेंट सर्वेंट हैं तो उनको संरक्षण मिला हुआ है, यदि पीसी एक्ट के अंतर्गत कोई अपराध पंजीबद्ध होता है और उसका इन्वेस्टिगेशन यदि होता है और बाद में चार्जशीट होती है तो चार्जशीट प्रस्तुत करने के समय जो एक सैंक्शन जिसको कहते हैं अपन प्रोसिक्यूशन सैंक्शन, अभियोजन स्वीकृति, वो लेना ज़रूरी होती है।
जी। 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 जी।
तो अभी जो अमेंडमेंट करके ऐसे मामलों में जिसमें कि प्राइवेट कंप्लेंट होती हैं और प्राइवेट कंप्लेंट के माध्यम से यदि कोई सैंक्शन की बात आती है और तो संबंधित न्यायालय उसमें कंप्लेंट किया उसने प्राइवेट कंप्लेंट, और कंप्लेंट के बाद यदि वो कंप्लेंट गुण दोषों में निरस्त नहीं हुई है और उसमें सैंक्शन की ज़रूरत है तो वो प्राइवेट व्यक्ति भी जो है सैंक्शन के लिए अप्लाई कर सकता है।
जी। जी।
और उसमें पर इसमें केवल डिफरेंस ये है कि वो सैंक्शन के पॉइंट में जहाँ भी स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट जहाँ जैसी स्थिति हो वहाँ पे सैंक्शन वगैरह यदि की जाएगी तो उसको सुना जाएगा कि उसको सुनवाई का अवसर देने के बाद सैंक्शन दी जाएगी या नहीं दी जाएगी।
जी। जी।
तो भला एक, एक एक्यूज्ड को बहुत बड़ा राइट दिया गया है, राइट टू बी हर्ड का, पहले ये स्थिति नहीं थी।
जी।
तीसरा इसमें अमेंडमेंट ये किया गया है कि जो आ, आ, मैंने जैसे बताया कि पॉलिसी डिसीजन होने पर यदि कोई ट्रांजैक्शन या कोई ऐसा कोई लोन है या कुछ ऐसा पॉलिसी डिसीजन है, परामर्श है, वो फेल हो गया, हाँ।
कोई विकास के लिए या किसी उसमें कोई ऐसा कार्य किया गया है डिपार्टमेंट में?
जी हाँ, जो बोनाफाइड है, परंतु वो जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए किसी ने पचास करोड़ का लोन दे दिया बैंक में, बैंक अधिकारी ने दे दिया, वो बोनाफाइड है, परंतु सामने वाले व्यक्ति ने उसको मिसयूज़ कर लिया और बाद में वो एनपीए हो गया।
जी। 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 जी।
तो प्रश्न ये है कि इसमें तो बैंक अधिकारी का कोई दोष नहीं है।
बिल्कुल।
तो ऐसी स्थिति में उनको संरक्षण देने के लिए ये किया गया है कि वो जो इस तरह का अपराध है जिसमें ये सिद्ध हो जाता है कि पॉलिसी डिसीजन था, जिसमें कोई वो कोई दुराशय नहीं था, कोई यानी मैलाफाइड इंटेंशन नहीं था, तो उसको संरक्षण मिला है, मिला गया।
जी।
दूसरा ये इसमें सबसे बड़ी चीज़ है कि इसमें किया गया कि ऐसे तर, इस तरह के मामलों में अल्टीमेटली पुलिस को या लोकायुक्त पुलिस हो या सीबीआई को इन्वेस्टी एफआईआर होने के बाद इन्वेस्टिगेशन करने का अधिकार तभी मिलेगा जब स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट का अनुमोदन प्राप्त हो। ये बहुत बड़ा प्रोटेक्शन एक्यूज को मिला हुआ है, जिसमें बोनाफाइड जो गवर्नमेंट सर्वेंट है या पब्लिक सर्वेंट है, उन्होंने कोई बोनाफाइड काम करते हुए पॉलिसी डिसीजन वगैरह लिया है और वो असफल हो गया है, तो ऐसी स्थिति में उनको डायरेक्ट उनका चार्जशीट नहीं होगी, बल्कि एफआईआर होने के बाद उनका प्रीवियस अप्रूवल स्टेट गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है तो स्टेट गवर्नमेंट से और सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है तो सेंट्रल गवर्नमेंट से लेकर ही इन्वेस्टिगेशन आगे अग्रसर किया जा सकेगा।
जी। जी।
ये बहुत बड़ा प्रोटेक्शन है।
जी, बिल्कुल, ये तो एक तरह से एक बहुत बड़ी सुरक्षा दी गई है किसी भी उनको कि वो फ्री हैंड काम कर सकें।
जी हाँ। जी हाँ।
पर सर इसका एक दूसरा पहलू निकल के आता है, आपकी चर्चा से ही एक सवाल मेरे दिमाग अभी दिमाग में आया कि जहाँ पे ये प्राइमा फेसी दिखता है कि किसी ने ऑन ड्यूटी गवर्नमेंट एम्प्लॉई हो तो उसने अगर अपने ड्यूटी के दौरान किसी ऐसे व्यक्ति को ओब्लाइज किया है या किसी ऐसे व्यक्ति के साथ कोई काम किया है जहाँ उसका कोई रिलेशन है और वहाँ लाभ उसको मिल रहा है, तो ऐसी स्थिति में भी क्या इन्वेस्टिगेशन के लिए परमिशन लेना होगी या फिर चूँकि वो दिख रहा है और वो चीज़ें सामने प्राइमा फेसी दिख रही हैं तो उसके इन्वेस्टिगेशन हो सकता है?
जी हाँ। नहीं देखिए, जी हाँ। जी। उसमें ये देखिए, उसमें भी एक प्रावधान बनाया गया है। एक प्रावधान उसमें ये है कि जहाँ पर यदि कोई स्पॉट में कोई अपराध हुआ है और घटित हुआ है, जैसे उदाहरण के लिए ट्रैप केसेस होते हैं जहाँ पर कोई पब्लिक सर्वेंट जो गवर्नमेंट सर्वेंट है वो पैसा रिश्वत लेते हुए पकड़ा जाता है, वहाँ पर ये जो प्रीवियस अप्रूवल या अनुमोदन का सिद्धांत लागू नहीं होगा, पुलिस जो इंडिपेंडेंटली उसको इन्वेस्टिगेट कर सकती है।
जी। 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 जी।
तो उसमें इसको, क्योंकि जनरली जैसे मान लीजिए उदाहरण की किसी घर में छापा पड़ता है, छापा पड़ने के बाद डिसप्रोपोर्शनेट प्रॉपर्टी पाई जाती है जो जो समानुपातिक नहीं है, तो ऐसी स्थिति में अनुमोदन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी वहाँ, क्योंकि वहाँ स्पॉट पर ही सब कुछ मिल गया, अपराध घटित होना दिखाई दे रहा है, ऐसे एविडेंसेस मिले हुए हैं, वहाँ पर ये अनुमोदन का सिद्धांत लागू नहीं होगा और पुलिस जो है फ्री हैंड करके और अपना इन्वेस्टिगेशन कर सकती है।
जी। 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 नहीं सर, हाँ, ये मेरा कहने का आशय ये था कि यदि कोई, अब हम बैंक के उदाहरण ले लें कि किसी ऑफिसर ने अपने ही किसी रिश्तेदार को ओब्लाइज किया है, लोन ऐसी जगह दिया है कि जहाँ से कहीं ना कहीं उसके किसी परिवार या किसी रिश्तेदार को फ़ायदा हो रहा है और वो एनपीए हो जाता है या वो डूब जाता है या उस राशि से अधिक दिया जाता है, तो ऐसी स्थिति में क्या आ,
परंतु जी हाँ। इस ऐसी स्थिति में देखा जाएगा कि वो जो पब्लिक सर्वेंट और उसका जो रिश्तेदार जिसको लोन दिया गया है उनके बीच में कोई षड्यंत्र है और षड्यंत्र की एविडेंस मिलती है तो निश्चित रूप से उसमें कोई अनुमोदन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
जी। जी। जी।
षड्यंत्र के मामलों में तो आईपीसी में आएगा और उसका प्रोसिक्यूशन हो सकता है, अनुमोदन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी वहाँ पर।
जी।
पर षड्यंत्र स्थापित होना आवश्यक है और षड्यंत्र की एविडेंस मिलना आवश्यक है।
जी, मतलब सीधा सा इस कहने का मतलब ये है कि सद्भावना पूर्वक यदि कोई काम किया गया है, कोई फैसला लिया गया है, तो उसके लिए संरक्षण मिलेगा।
जी हाँ, जी हाँ, तो संरक्षण मिलेगा।
और कहीं भी ऐसा प्रतीत होता है कि मेलाफाइड इंटेंशन है तो वहाँ पर उसके लिए ज़रूरत नहीं है अनुमोदन की।
जी हाँ, जी हाँ।
बिल्कुल। सर, हम बात कर रहे हैं कि जिस APRADHIK VIDHI की कानून की बात कर रहे हैं, हमने एंटी करप्शन की भी करी। एक सवाल ये निकल कर आता है कि आम जनता को कानून के बारे में जानकारी नहीं होती है और कई बार इस अभाव में वो उनका लाभ लेने से वंचित हो जाते हैं। चूँकि आप एंटी करप्शन डील कर रहे हैं तो इसमें एजुकेटेड लोगों के भी प्रकरण आते हैं, सभी तरह के लोगों के प्रकरण आते हैं। आपको क्या लगता है कि कितनी अवेयरनेस है लोगों में कानून को लेकर?
देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है ये। अवेयरनेस तो थोड़ी बहुत है, पूरी अवेयरनेस नहीं है क्योंकि सभी को कानून का ज्ञान नहीं होता है।
जी। जी।
तो अवेयरनेस पैदा करने के लिए या लोग अधिक से अधिक संख्या में कानून जान सकें, समझ सकें, अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हो सकें, इसके लिए हमारे यहाँ बहुत सारी व्यवस्थाएँ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में और राज्य स्तर पर और नेशनल स्तर पर और जिला जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के इसके जो लीगल लिटरेसी कैंप्स बनाए जाते हैं और उसमें कानून की जानकारी दी जाती है।
जी। जी।
अलग अलग टॉपिक चुनाव होता है और उस टॉपिक में ये बताया जाता है कि आपके जो उदाहरण के लिए मैं बताना चाहता हूँ, जैसे एफआईआर की बात आपने की थी।
जी।
अब लोगों को पता नहीं होता है कि एफआईआर करते समय क्या क्या सावधानी रखना चाहिए।
बिल्कुल।
तो मैं इसे दो तीन चीज़ें बताना चाहूँगा जो कि लिए हमारे दर्शकों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगी।
जी।
जैसे उदाहरण के लिए एफआईआर करने के बाद आपको उसकी फ्री ऑफ कॉस्ट एक कॉपी मिलेगी।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर।
कई बार ये होता है कि जो कॉपी देने का पर्पज़ सिर्फ ये होता है कि उसमें फेरबदल ना हो सके, तो उसको तत्काल आप जैसे एफआईआर करते हैं तो तत्काल उसकी कॉपी ले लीजिए।
जी। जी।
दूसरा, एफआईआर में दस्तखत करने के पहले आप ये देख लीजिए कि आपने जो बताया है वो वैसा ही लिखा गया है कि नहीं लिखा गया।
जी। जी।
यदि ऐसी स्थिति है बनती है कि आपने जो कुछ बोला है या जो आपके साथ जिस तरह की घटना हुई है आपने बताई है और वैसी नहीं लिखी गई तो आप रिफ्यूज़ कर सकते हैं और पर्टिकुलर जो उनका जो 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 एफ I R लेखक है उससे अपन उसके ध्यान में ला सकते हैं कि ये हमारी बात लिखी जाए।
जी। जी। जी।
दूसरा ये है कि एफ I R की कॉपी एक संबंधित मजिस्ट्रेट को हम भेजना चाहिए। तो इस टाइप की बहुत सारी जो सावधानियाँ हमको रखनी चाहिए।
जी।
और जैसा कि आपने बताया लीगल लिटरेसी कैंप्स के माध्यम से हम लोग सारी बातें बताते हैं और ये सुनिश्चित करते हैं कि लोगों को अधिक से अधिक संख्या में अधिक से अधिक लोग जो हैं वो कानून की जानकारी प्राप्त कर सकें और अपने अधिकार उनके क्या हैं, उनके किस तरह से वो अपनी रेमेडीज़ यूज़ कर सकते हैं, वैसा वो अवेल कर सकें।
जी। जी। सर, आपने एफआईआर की सावधानियाँ बताई, तो कभी-कभी ये भी देखने में आता है कि जो एफआईआर होती है सामने वाला कुछ बता रहा है और धाराएँ उसमें अगर कोई केस ऐसा है तो धाराओं में कहीं फेरबदल या धाराएँ कम ज़्यादा हो जाती हैं, तो ऐसी स्थिति में जो खुद का कंप्लेनेंट है उस वो क्या कर सकता है?
कंप्लेनेंट को क्योंकि कानून का ज्ञान नहीं होता इसलिए धारा के बारे में तो वो ज़्यादा कुछ नहीं कर पाएगा, परंतु निश्चित रूप से जो धारा लगाई गई हैं, जब वो व्यक्ति अक्यूज्ड जो है संबंधित मजिस्ट्रेट या न्यायालय के समक्ष लाया जाता है तो उसका जैसे मान लीजिए न्यायिक रिमांड या पुलिस रिमांड दिया जाता है तो जो संबंधित मजिस्ट्रेट है वो ये देखता है कि वास्तव में जो धारा लगाई गई है वो सही है कि नहीं।
जी। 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 जी।
जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए किसी व्यक्ति को चाकू मारा गया पेट में और उसमें 324 की धारा लगती है और 307 की धारा नहीं लगती आईपीसी की, तो मजिस्ट्रेट उसको भले उसमें 324 की धारा पुलिस ने लगाकर भेजी है, परंतु 307 का ऑफेंस बनता है तो मजिस्ट्रेट जो है उसमें देखेगा और एग्जामिन करने के बाद यदि पाएगा कि वास्तव में गंभीर अपराध है और उसमें प्रतिभूति या जमानत नहीं दी जानी चाहिए, तो पुलिस द्वारा 324 का अपराध यानी एक लेसर ऑफेंस लगाने के बाद भी वो 307 की जमानत निरस्त की जा सकती है।
जी। जी। जी।
तो ये अल्टीमेटली न्यायालय या संबंधित मजिस्ट्रेट या जज पे डिपेंड करता है कि वास्तव में जो धारा लगाई गई है वो सही है कि नहीं, क्योंकि पुलिस की धारा, पुलिस के द्वारा धारा लगाया जाना महत्वपूर्ण या अंतिम नहीं है, बल्कि जो मजिस्ट्रेट जो है डिसीजन लेता है वो अंतिम होता है।
जी। जी। जी सर, बहुत संक्षिप्त में जानना चाहेंगे, समय का अभाव है। यदि कोई व्यक्ति अपना प्रकरण नहीं लड़ सकता तो उसके लिए क्या रेमेडी है?
उसके लिए रेमेडी ये है कि हमारे यहाँ जो विधिक सेवा प्राधिकरण में जो फ्री लीगल एड जो एक एक व्यवस्था की गई है, और हम जानते हैं कि भारत के संविधान में फ्री लीगल एड जो है कि एक वो काफ़ी एक राइट है, फंडामेंटल राइट है, तो वो वहाँ आ सकता है और उसको एक फ्री जो है लीगल एड दे के और वकील वगैरह की सुविधाएं या कोर्ट फीस की सुविधाएं दी जा सकती हैं।
जी। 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 जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने आज इस कानून के बारे में बहुत अच्छी जानकारी दी हमारे दर्शकों को, बहुत सी ऐसी बातें बताई जो शायद उन्हें पहले से पता नहीं होंगी।
Thank you.
दर्शकों, जैसा कि आज की चर्चा में ये निकल कर आया है, सबसे पहली ज़रूरत है कि आपको ये जानकारी होना चाहिए यदि आप कोई शिकायत कर रहे हैं कि एफआईआर कैसे होती है, उसमें क्या-क्या होना चाहिए, आपको क्या राइट है पढ़ने का, महिलाओं को क्या अधिकार है, पुरुषों को क्या अधिकार है। कानून में हर चीज़ की व्याख्या की गई है और अगर आपकी सुनवाई नहीं होती तो आपको कहाँ जाना चाहिए। हमें उम्मीद है कि आज के इस कार्यक्रम से आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिली होंगी और भविष्य में आप इसको लोगों तक पहुंचाएंगे और उनके अधिकारों से उन्हें अवेयर करेंगे। आज हम आपसे ही विदा लेते हैं, अगले अंक में फिर आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आगे दीजिए, नमस्कार।